इसकी वैल्यू बता दो क्या होगी, ठीक है। इसकी वैल्यू आपको बतानी है कि इस गिवन एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होने वाली है, राइट। चलिए देखते हैं, कोशिश करते हैं कि इसकी वैल्यू कहाँ से निकलेगी। तो देखिए इसमें पहली बात तो यहाँ पर sine x plus sine A plus sine B का एक्सप्रेशन आप अगर लगा दोगे तो आपको आंसर में कोई दिक्कत नहीं होगी। लगाते हैं जरा, देखो ये क्या देगा आपको, ये आपको देगा two sine this plus this by two यानी साइन वाई आ जाएगा into cos this minus this by two यानी आपका ये आ जाएगा cos y, two sine y cos y आ गया, ठीक है, प्लस टू साइन वाई तो है ही है भाई, ये तो आएगा ही, इसको कैसे रोक लोगे आप। डिवाइडेड बाई यहाँ गए, यहाँ भी वही करना है, तो जैसा ऊपर आया आपका साइन वाई और जेड, ये जेड आएगा सॉरी, ठीक है, ऐसे नीचे आपका एक्स और जेड आ जाएगा, टू साइन एक्स और cos z plus two sine x. अब जरा ध्यान से देखो, अगर, अगर ऊपर साइन वाई को कॉमन ले लिया जाए, टू साइन वाई को, ठीक है, और नीचे टू साइन एक्स को कॉमन ले लिया जाए तो cos z plus one cos z plus one दोनों में बचेगा, कैंसिल हो जाएगा, आपका बचेगा क्या, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, sine y by sine x. तो देखो ट्रिग्नोमेट्री में अगर कोई एक्सप्रेशन यूज हो रहा है तो बेसिक फंडामेंटल एक्सप्रेशन है sine A plus sine B, right, इस तरह के बेसिक एक्सप्रेशन यूज हो रहे हैं, तो इसमें आपको कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। आप आसानी से, अगर आपको एक्सप्रेशंस के बारे में बेसिक आइडिया है तो आप आसानी से तुरंत आंसर लगा सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम के।